हेलो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी आज की कहानी का नाम है संगर्स एक बार एक किसान परमात्मा से बड़ा नाराज हो गया कभी बार आ जाए कभी सूखा पड़ जाए कभी दूप बहुत तेज हो जाए तो कभी ओले पड़ जाए हर बार कुछ ना कुछ कारण से उसकी फसल थोड़ी खराब हो जाए एक दिन बड़ा तंग आकर उसने परमात् है लेकिन लगता है आपको खेती बाड़ी की ज्यादा जानकारी नहीं है एक प्रारतना है कि आप एक साल मुझे मुझे मौका दीजी और जैसा मैं चाहूं वैसा मौसम हो फिर आप देखना में कैसे आने के भंडार भर दूँगा परमात्मा मुस्कुराए और कहा ठीक है जैस तुम कहोगे वैसा ही मौसम दूँगा मैं दखल नहीं करूँगा किसान ने यहों की फसल बोई जब धूप चाही तब धूप मिली जब पानी तब पानी तेज धूप ओले बाड़ आंधी तो उसने आने ही नहीं दी समय के साथ फसल बढ़ी और किसान की खुसी भी क्योंकि कि एसी फसल तो आस तक नहीं हुई थी किसान ने मन ही मन सोचा अब पता चलेगा परमात्मा को की फसल कैसे करते हैं बेकारी इतने बरास हम किसानों को परिसान करते रहे फसल काटने का समय भी आया किसान बड़े गर्व से फसल काटने गाया लेकिन जैसे ही फसल काटने लग एकदम से छाती पर हाथ रखकर बैठ गया, यहूं कि एक भी बाली के अंदर केहू नहीं था, सारी बाली अंदर से खाली थी, बड़ा दुखी होकर उसने परमात्मा से कहा, प्रभु ये क्या हुआ, तब परमात्मा बोले, ये तो हो नहीं था, तुमने पोधो को संघस का जर बॉले गिरते तब पोधा अपने बल से ही खड़ा रहता है, वो अपना अस्तित्व बचाने का संघस करता है, और इस बल पेदा होता है, वही उसे सकती देता है, उरजा देता है, उसकी जीवर्ता को भारता है, शोने को भी कुंदन बनने कि מא न आग में तपने हतोरी से पी प्रतिबासाली बनना है तो चुनोतियों तो स्विकात करना ही पड़ेंगे अन्यता हम खोकले ही रह जाएंगे अगर जिंद्गी में प्रतिबासाली बनना है तो संघर्षतों का सामना तो करना ही पड़ेगा